हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। मैं हूं Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं करने वाला हूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि अक्सर कंपटीशन लेवल और olympiad लेवल पर पूछा जाता है। तो आप देखकर बता सकते हैं क्या ये कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसमें हमें दो इक्वेशन दी हुई है, तो इसे मैं फर्स्ट इक्वेशन मान लेता हूँ और ये सेकंड इक्वेशन। सबसे पहले मैं फर्स्ट इक्वेशन को उठा रहा हूँ यहाँ पर, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ सिक्स की पावर एक्स प्लस सिक्स की पावर वाई जो है फोर्टी टू के इक्वल है। इस इक्वेशन को मैं दोनों तरफ जो है सिक्स की पावर एक्स से मल्टीप्लाई कराऊंगा, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि मल्टीप्लाई बाय सिक्स की power x on both side. तो यहाँ पर मैं लिखूंगा सिक्स की पावर एक्स को मैं मल्टीप्लाई करा रहा हूँ सिक्स की पावर एक्स प्लस सिक्स की power y is equal to forty two into में सिक्स की पावर एक्स, इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पर हमने लॉ सीखा था कि x की पावर m हो मल्टीप्लाई में y की पावर m हो तो पावर आपस में क्या हो जाती है, प्लस हो जाती है। तो उसी तरीके से मैं यहाँ कह सकता हूँ कि अगर यहाँ पे सिक्स की पावर x है मल्टीप्लाई में सिक्स की पावर x है, तो ये जो है इस तरह से लिखा जा सकता है सिक्स की power two x, x plus x two x होता है इसलिए, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं x यहाँ पर इस तरह से बाहर टू, इस तरीके से भी मैं लिख सकता हूँ क्योंकि दोनों मल्टीप्लाई होकर वो टू एक्स ही बन जाएगा। मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिख लूँगा इसको कि सिक्स की पावर यहाँ पर हो गई x और बाहर टू, ऐसे भी लिख सकता हूँ। अब यहाँ पर सिक्स की पावर x को सिक्स की पावर y से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा सिक्स की पावर x प्लस वाई। और राइट हैंड साइड अभी मैं एज इट इज लिख रहा हूँ। अब देखिए इसमें मैं मान लेता हूँ कि लेट एक मैंने u मान लिया कि जो सिक्स की पावर x के इक्वल है, u जो है मैंने मान लिया कि सिक्स की पावर x के इक्वल है, तो मैं इसको रीराइट करूंगा तो इस तरह से लिख सकता हूँ जैसे कि सिक्स की पावर x है तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर u का स्क्वायर प्लस यहाँ सिक्स। अब देखिए x प्लस वाई को मैं जो है ये लिख सकता हूँ, देखिए ऊपर x प्लस वाई किसके इक्वल है, थ्री के इक्वल है, तो जहाँ पर x प्लस वाई है उसको मैं थ्री लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कि x प्लस वाई जो है मेरा यहाँ थ्री के इक्वल है, इज इक्वल टू, अब यहाँ पर फोर्टी टू इंटू सिक्स की पावर x है, सिक्स की पावर x u के इक्वल है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ कि ये फोर्टी टू यू बन जाएगा। अब देखिए ये फोर्टी टू यू जो है वो इधर आ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा माइनस फोर्टी टू यू, और यहाँ पर ये सॉल्व कर देंगे, सिक्स की क्यूब जो होती है वो होती है टू हंड्रेड सिक्सटीन और यहाँ रह गया जीरो।
अब हम इसको स्प्लिटिंग मेथड से सॉल्व करेंगे। तो अगर आपको फैक्टराइजेशन में प्रॉब्लम है तो मैंने फैक्टराइजेशन के की वीडियो बनाई है, उसमें बहुत सारे अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस डाले हुए हैं, तो आप उसे देख सकते हैं। मैं इसका जो लिंक है आई बटन में दे दूंगा। तो देखिए अब क्या करना है कि हमें दो नंबर सोचने हैं यहाँ पर जिनको मल्टीप्लाई कराने पर जो है 216 आए और उसको प्लस या माइनस कराएं तो हमारे पास माइनस का 42 आए। तो ऐसे दो नंबर क्या होंगे, तो जब आप फैक्टराइज करेंगे 216 को तब आपको पता चलेगा इसमें दो नंबर जो बनेंगे वो एक बनेगा 6 और एक बनेगा 36। तो अगर माइनस थर्टी सिक्स और सिक्स माइनस का सिक्स लेंगे तो हमारा माइनस का 42 बन जाएगा, और अगर माइनस का 36 को 6 से मल्टीप्लाई कराएंगे माइनस सिक्स से यानी कि, तो 216 भी बन जाएगा। देखिए इस तरह से माइनस माइनस प्लस प्लस करके 42 निशान बड़ी संख्या का, और ऐसी minus thirty six into minus six जो है वो 216 ये बन जाएगा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ कि यू का square minus thirty six u minus six u plus two hundred sixteen is equal to zero. अब देखिए आप इन दोनों में से मैं कॉमन लूँगा तो u कॉमन आ जाएगा, यहाँ रहेगा u माइनस थर्टी सिक्स। इन दोनों में से मैं कॉमन लूँगा तो मेरे पास माइनस सिक्स बनेगा कॉमन, और उसके अलावा यहाँ u रहेगा, यहाँ पर रहेगा माइनस का thirty six is equal to zero. ठीक है, u को u से मल्टीप्लाई करेंगे तो u स्क्वायर, फिर, अ, u को 36 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 36 यू, और माइनस प्लस माइनस माइनस हो गया। उसी तरह से minus plus minus, uh, six into u six u, और माइनस माइनस प्लस, और सिक्स इंटू, अ, थर्टी सिक्स ये हो गया, और माइनस माइनस प्लस हो गया। ठीक है, अब यहाँ पूरे में देखें तो u माइनस थर्टी सिक्स हमें कॉमन मिल जाता है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि u माइनस थर्टी सिक्स हो गया, इधर से हमारा बचा u माइनस सिक्स, तो u माइनस सिक्स हम यहाँ लिखेंगे, ये जीरो के इक्वल आ गया। अब देखिए u माइनस थर्टी सिक्स जो है वो भी जीरो के इक्वल माना जाएगा, और यहाँ u माइनस सिक्स जो है वो भी जीरो के इक्वल माना जाएगा। तो इस तरह से u जो है उसकी वैल्यू हो जाती है यहाँ पर 36, और इधर से u की वैल्यू हो जाती है हमारे पास 6। तो देखिए जैसा कि हमने u जो था हमारा वो क्या था, वो सिक्स एक्स था, तो मैं अब यहाँ पर सिक्स एक्स लिख सकता हूँ उसको, सिक्स की पावर x, six x, six की पावर x जो है वो 36 के इक्वल है, तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है सिक्स की पावर x, और यहाँ 36 को लिख सकते हैं सिक्स की पावर टू, सिक्स की पावर टू जो है वो 36 होगा। तो इस तरह से मैं ये कह सकता हूँ कि जो x की जब बेस सेम होंगे तो एक्सपोनेंट भी सेम होते हैं, तो इसलिए x जो है वो किसके इक्वल आ गया, 2 के इक्वल आ गया। उसी तरह से यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी मैं u को लिख सकता हूँ सिक्स की पावर x जो है वो यहाँ सिक्स के इक्वल है। जब सिक्स के ऊपर कुछ नहीं पावर है तो वन मानी जाएगी। तो जब यहाँ पर भी यहाँ बेस हमारे सेम है तो एक्सपोनेंट भी सेम होंगे, तो इसलिए x की जो वैल्यू आ जाती है यहाँ वन आ जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर टू आई है, यहाँ पर वन आई है। अब यहाँ पर हम अलग से निकाल सकते हैं इनकी वैल्यूज़ को। देखिए इस तरह से कि मुझे मालूम था कि x प्लस वाई जो है वो थ्री के इक्वल है। ठीक है, कहाँ से, फ्रॉम हमारी सेकंड इक्वेशन थी, तो यहाँ x वेल पुट कर सकता हूँ। x जो है मेरे पास टू है plus y is equal to three, तो y की वैल्यू जो है थ्री माइनस टू यानी कि वन आ जाती है इधर, ये वन है। अब इधर अगर हम देखें, यहाँ पर भी हम लिखेंगे कि x प्लस वाई जो है वो थ्री के इक्वल था फ्रॉम सेकंड सेकंड इक्वेशन से। अब हमारे पास यहाँ पर x जो आया था वन आया था, तो वन पुट कर लेंगे, one plus y is equal to three, तो y is equal to three minus one यानी कि टू। तो देखिए इस तरह से हमारे जो सॉल्यूशंस बनते हैं वो हमारे यहाँ पे दो सॉल्यूशन निकल गए हैं, जिसमें कि हम ये कह सकते हैं कि अगर x जो है वो यहाँ पर देखिए x जो है अगर वो टू होगा तो y जो है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक है, और उसी तरह से यहाँ पर x अगर वन होगा तो y की वैल्यू जो है वो टू हो जाएगी। तो इस तरह से दो सॉल्यूशन बन गए। हम ये कह सकते हैं कि x की वैल्यू टू तो y की वैल्यू वन, और x की वैल्यू वन होगी तो y की वैल्यू टू होगी। तो ये हमारे जो है इसके सॉल्यूशन आ गए हैं। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस लेकर, तब तक आप प्रैक्टिस कीजिए। Good bye.